Hey guys welcome back to my channel Tumpa's kitchen and vlog. तो देखिए क्या लेकर आ गई हूँ मैं और गुड इवनिंग। देखिए हरा मिर्च और धनिया, प्याज, मटर, गाजर और चाट मसाला, भुना हुआ मसाला, रेड चिली पाउडर और हल्दी पाउडर, जिंजर मैश बॉईल किया हुआ पोटैटो स्लाइस करके कद्दूकस कर लिया है, सब एक साथ मिक्स कर लेंगे। और अमचूर पाउडर भी थोड़ा सा दिया है मैंने, तो चलिए एक साथ मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए बन के तैयार और इसमें डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए डो तैयार, चलो आटा लगा लेते हैं। यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच आटा और एक चम्मच सूजी और इसमें देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा अजवाइन और दो चम्मच घी। आप लोग चाहे तो तेल भी डाल सकते हैं, घी देने से मोयम अच्छा होता है और खस्ता बन के तैयार हो जाता है गाइस। तो देखिए डो मैंने ऐसा सख्त बना लिया है, ज़्यादा नहीं क्योंकि सूजी फूल जाता है। तो चलिए बेल लेते हैं, दो भाग में कर लिया है मैंने। तो चलिए गाइस, आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए इसमें आलू मैंने दे दिया है, ऐसे डाल के और ऐसे रोल कर लेंगे। देखिए तो मैंने सोचा आज बारिश का मौसम है, कुछ नाश्ता बन जाए, अचानक घर में कोई गेस्ट आ जाए तो भी ऐसा आप बना के झटपट दे सकते हैं। देखिए कितना सुंदर कलर भी आया है गाइस, और ऐसे कट कर लेना है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। चलो ऑयल गर्म हो गया है, इसमें छोड़ देंगे फ्राई करने के लिए। तब तक दूसरा वाला तैयार कर लेते हैं। दूसरा डिज़ाइन हम करेंगे, आप लोगों को जैसा अच्छा लगे आप लोग वैसा ही कीजिएगा। देखिए थोड़ा थोड़ा करके आलू का डो सब में डाल दिया है और इतना सुंदर बन के तैयार हो जाता है गाइस कि क्या बताएं। देखिए ऐसे मोड़ लेंगे और पीछे से एक और मोड़ लेंगे। इतना सुंदर देखने में होता है ना, तो लगेगा कि ये फूल है। कितना सुंदर फूलों का तरह दिख रहा है गाइस। तो देखिए फाइनली मेरा फ्राई हो चुका है। तो दूसरा वाला बना लिया है मैंने ऐसे। आप लोग ऐसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर में मटर रहता है सबका, तो मैंने यहाँ फ्रोज़न मटर लिया है।
तो चलिए वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए कितना डिलीशियस बन के तैयार हो गया है कुरकुरा खास्ता। तो आप लोग कहाँ ट्रैवल कर रहे हैं या कोई किसी के घर पे जा रहा है, कोई आ गया है तो झटपट ऐसे बना के रख सकते हैं। और ट्रैवल करते वक्त आप लोग ये वाला चीज़ बना के ले जा सकते हैं। इतना खस्ता बनता है कि गाइस, और सब हल्दी हल्दी है, इसमें सब्जी है, आलू है और सूजी मटर सब है।
কেমন হয়েছে বন্ধুরা গরমা গরম নাস্তা?
देखिए बन के तैयार हो गया है गाइस।
অবশ্যই কমেন্ট করে জানাবে আর বাড়িতেও ট্রাই করবে।
आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा बना है।
চলো খেয়ে নিই। এই নে বাবু, তোমরা বুঝতেই পারছ।
और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब चैनल को नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए।
চলো।
बिना सब्सक्राइब के देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।
হুম,
और ये देखिए इसका कलर कितना सुंदर आया है
কালারটা যা হয়েছে না, চল সসে দি।
और कितना खस्ता बनना है आप लोग तो देख ही चुके हैं। तो मेरा बेटा खा रहा है, बोला मम्मी बहुत ही टेस्टी है।
কেমন?
এবং very tasty tasty and
Tasty and healthy.
और उसको texture कितना अच्छा लगा।
healthy plus এটা অনেক ইজি।
কেমন হয়েছে?
और मेरा सास खा रहा है अभी।
খেলে না আবার টেস্টি হয়ে গেল, দেখি সবাই মিলে খাই।
सासू माँ खा के बोला वाह बहुत अच्छा हुआ है।
হুম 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 হুম
उस उनको तो बहुत पसंद हुआ है। तो देखिए उन्होंने कंबल ओढ़ के रखा है, बाहर बारिश हो रहा है तो बारिश में ऐसा गर्मा गर्म नाश्ता आप लोग बना लीजिए।
গরম গরম নাস্তা আজই ট্রাই করো বাড়িতে।
तो हम सब खा रहे हैं, तो आप लोग ज़रूर ज़रूर कमेंट करके बताएं।
সুজি, আটা সবই বাড়িতে থাকে।
तो गाइस ऐसा मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए दूसरा वाला भी फ्राई हो चुका है, तो कितना प्यारा दिखने में आया है, देखिए कितना सुंदर कमल का फूल की तरह।
ফুলের মতন ডিজাইনটা হয়েছে, এত সুন্দর বন্ধুরা।
तो मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है और आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ कमल फूल बना लीजिए।
আর এই কেমন হয়েছে দুটি ডিজাইন করে দেখালাম একটা রেসিপিতে।
ऐसा दिखने में कितना प्यारा लग रहा है, बच्चे लोग बहुत अच्छे से खाएगा, मतलब क्या बताएं।
তোমরা যেরকম ইচ্ছে শেপ নিয়ে নিতে পারো। আর কোথাও তোমরা ট্র্যাপ কাট, এটি এত মানে ভালো, এটা তোমরা কোথাও ট্রাভেল করছো, ট্রেনে জার্নি করছো, নিয়ে বেরোতে পারো বন্ধুরা, নষ্ট হবে না আর খুবই ভালো, হেলদিও।
तो आप ऐसा रेसिपी देखने के लिए मेरा चैनल को Tumpa's किचन एंड ब्लॉग जल्दी से जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।
ট্রাই হয়েছে।
तो यूनिक लग रहा है, देखिए इसको तोड़ के दिखाती हूँ कितना प्यारा है।
ভেঙে দাও।
और घर का ही सब सामान है, बाज़ार का कुछ नहीं है। और ये एकदम वेज है।
হুম
हम्म देखिए तोड़ के दिखा रही हूँ मैं। सासू माँ खा रहा है, बोला देखा कितना प्यारा बन के तैयार हुआ है। तो चलती हूँ गाइस, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके बताना। सासू माँ भी बोल रहा है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा बेटा।
अरे हम्म, इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा है।
हम्म मुझे भी अच्छा लगा।
टेक्सचर से बढ़ के इसका टेस्ट और इसका क्रंच टेस्ट करते हैं।
हम्म वाओ।
क्रंच तो बड़ा मस्त था, टेस्ट उससे बढ़ के था। बाय।